तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, नीचे मैं लिंक दे रहा हूँ LIVE SESSION का, वहाँ पे जाके अपना बहुत ही अच्छा प्यार दिखा दो। 7:30 को हम आने वाले हैं और आपको पूरा का पूरा ग्रामर जीरो से हीरो बनाने वाले हैं, तो प्लीज जाके अपना अटेंडेंस लगा दो। और जिन लोगों ने मराठी एग्जाम में अगर हमें अच्छे से फॉलो किया होगा, आज उनका पेपर बहुत ही जोरदार तरीके के महाराष्ट्र के हर कोने कोने में हर बच्चे हमें लगातार मैसेज कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे भी, सर मजा आ गया सर आज का पेपर, जैसा आपने बताया पूरा का पूरा इवेंट जो हमने आपको वाक प्रचार जो जो दिया, इवन लेटर राइटिंग बोलने की जरूरत नहीं है भाई, वो प्रूफ है, आप जाके सेशन देख सकते हो। इसलिए बोल रहा हूँ जो सेशन रख रहा हूँ आपको अटेम्प्ट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है प्लानिंग, कि अपने को इंग्लिश के पेपर में अब ज्यादा मार्क्स कैसे स्कोर करना है। तो यहाँ पे अपना इंग्लिश के पेपर में कैसा अपना पूरा का पूरा प्लानिंग है, स्पेशली यहाँ पे जो मैं प्लानिंग बताने जा रहा हूँ आपको बहुत अच्छे से पूरा का पूरा ध्यान से समझना है। देखो आपको पता है कि आपका 80 मार्क्स का पेपर है और 20 मार्क्स का आपका जो है ओरल होता है जो आपके स्कूल में लेते हैं, पर 80 मार्क्स का जो आपका एग्जाम है उसके अकॉर्डिंग आपको कैसे चीजें पूछी जाती है। तो देखो ये पूरा का पूरा आपका मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन है। मैं यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था मराठी के अंदर कि भाई ये वाला ही आपको अटेम्प्ट करना है, ये वाला ही अटेम्प्ट करना है, और आपने वो किया और इसकी वजह से आपका पेपर बहुत जल्दी और बहुत सही टाइम पे खत्म हुआ। सेम इंग्लिश में पेपर बहुत बड़ा आता है, तो यहाँ पे मैं आपको ये पूरा का पूरा वीडियो एंड तक सुनना और प्लीज नीचे एक कमेंट कर देना, और चैनल को आपने नहीं सब्सक्राइब किया होगा तो याद से कर लेना। यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि कौन से सेक्शन के अंदर क्या-क्या आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। अब देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो सबसे पहला लैंग्वेज स्टडी, जो मैंने आपको मराठी ग्रामर में 10 मार्क्स, अ, पूरा का पूरा जो 16 मार्क्स का हमारा ग्रामर था मैंने कैसे आपको दे दिया, तो वैसे ही इंग्लिश में मैं आपको पूरा का पूरा 10 मार्क्स दे दूँगा, पूरा आपके झोली में आपको भर के दे दूँगा। तो दोस्तों ये मैं बताऊँगा कि कैसे इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, नीचे बताने वाला हूँ, बस अभी के लिए इतना समझ जाओ। देन इसके बाद दोस्तों आपको टेक्सुअल पैसेज आएगा, दो पैसेज आपको दिखाई देंगे, 20 मार्क्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, 10-10 मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, मैं आपको नीचे बता रहा हूँ। देन इसके बाद दोस्तों पोएम सेक्शन टोटल यहाँ पे 10 मार्क्स का है, 5-5 मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, वेट करो बताऊँगा कैसे क्वेश्चंस आते हैं। और दोस्तों इसके बाद नॉन टेक्सुअल पैसेज आपको यहाँ पे देखो 15 मार्क्स दिखाई दे रहा है, ये 10 और 5 में है, इसमें समरी का भी पार्ट है, मैं आपको बताऊँगा। देन दोस्तों राइटिंग स्किल इनडायरेक्टली बोला जाए तो ये दोनों पार्ट राइटिंग स्किल का ही है, तो आप बोल सकते हो कि 25 मार्क्स का राइटिंग स्किल है भाई, 25 मार्क्स। अब दोस्तों यहाँ पे अब देखो मैं नीचे आ रहा हूँ, लैंग्वेज स्टडी। अब ये लैंग्वेज स्टडी में अगर आपकी प्लानिंग बहुत प्रॉपर रहेगी तो आप पूरे के पूरे, मैंने बोला कि अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा होगा ना, कुछ भी नहीं पढ़ा होगा ना, आज आप 7:30 का सेशन स्टार्ट कर दोगे अटेंड करना, मैं गारंटी बोल रहा हूँ कि आपको पूरा का पूरा 10 मार्क्स मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब दोस्तों इसके अंदर जो वो मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं 4 और 4 और 2 ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो याद रखना कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होगा, सही बात है कि नहीं ओमकार सर?
हाँ सर।
4 और 4 और 2 ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन है, जिसके अंदर से आपको इसके अंदर टोटल 5 क्वेश्चंस दिए रहेंगे, उसमें से आपको कोई भी 4 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है, मतलब 1 क्वेश्चन फॉर 1 मार्क्स। ये चीज दिमाग में बिठा के रखना, बहुत सिंपल टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं। टेंसेस पूछा जाता है, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर टेंसेस मत पढ़ाओ, भाई पूछा जाता है तो पढ़ाना पड़ता है।
साथ में अगर आप देखोगे इसके अंदर बहुत ही सिंपल टाइप्स के क्वेश्चंस आपको पूछेंगे, बहुत सिंपल टाइप्स के, इन्फिनिटी टाइप्स के क्वेश्चंस भी इसके अंदर आ सकते हैं। और इन्फिनिटी ये सब मैंने बोला ना बहुत सिंपल तरीके से आपको करवा दूंगा। देन अगर आप देखोगे यहाँ पे अगर नेक्स्ट पार्ट अगर आप देखोगे तो जो नेक्स्ट फोर मार्क्स का जो पार्ट है दोस्तों, ये इनडायरेक्टली यहाँ पे थ्री क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और थ्री में से आपको दो क्वेश्चंस के आंसर्स देने होते हैं और दो क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे तो मतलब ईच क्वेश्चंस को कितने मार्क्स है दोस्तों, टू टू मार्क्स है, तो यहाँ पे टोटल फोर मार्क्स है। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर यहाँ तो वन वन मार्क्स है, तो भाई यहाँ पे सिंपल ग्रामर है, यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्टीज लेवल थोड़ी थोड़ी बढ़ते जाती है। तो यहाँ पे हो सकता है कि आपको कोई वर्ड्स दे, बोले कि नाउन और वर्ब फॉर्म में उसका स्टेटमेंट फ्रेम करें, ऐसे कुछ भी आ सकता है, सब हम सिखाएंगे, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पे हो सकता है चेंज द वॉइस से रिलेटेड आए, भाई चेंज द वॉइस तो आपको ऐसे पूरा का पूरा ऐसा पानी के अंदर मिला के पिला देंगे, टेंशन ही नहीं लेना है। देन इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस टाइप की चीजें रहेगी तो आपको ये बहुत अच्छे से करना है। लास्ट यहाँ पे दोस्तों ये देखो टू मार्क्स दिखाई दे रहा है ना, ये टू मार्क्स में आपको दो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, दो क्वेश्चंस में से आपको एक ही क्वेश्चन का आंसर देना है। तो इससे ये समझ में आ रहा है कि ये जो क्वेश्चन है वो टू मार्क्स का है। अब टू मार्क्स का है तो यहाँ पे भी क्वेश्चन का जो डिफिकल्टीज लेवल रहेगा वो थोड़ा सा ज्यादा रहेगा, बट आप टेंशन मत लेना, अगर आप Giri Tutorials के साथ हो तो आपके लिए सभी चीजें बहुत ईजी है। अब चलता हूं दोस्तों आगे की ओर और आगे वन बाय वन सभी चीजें क्लियर कर रहा हूं। अच्छे से पूरा का पूरा वीडियो ध्यान से सुनना है, ये वीडियो पूरा का पूरा आपको प्लानिंग देगा। अब नेक्स्ट पार्ट जो मैंने बोला है कि टेन टेन मार्क्स का जो पार्ट है, अब ये टेन टेन मार्क्स का जो पार्ट है दोस्तों, इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर ये देखो ये पैसेज का पार्ट है और ये भी पैसेज का पार्ट है, और ये दोनों पैसेज ओमकार सर कहाँ के आने वाले हैं?
टेक्स्ट बुक के सर।
टेक्स्ट बुक के पैसेज आने वाले हैं। आज ओमकार सर भी आपके साथ, मेरे साथ रहेंगे। आज हम बहुत दो दो टीचर्स आज मचाने वाले हैं, तो नीचे ओमकार सर के लिए तो एक हार्ट चला दो भाई, कमेंट में लिख दो ओमकार सर। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो भाई यहाँ पे जो टेक्सुअल जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब टेक्सुअल जो पैसेज होता है, बहुत सिंपल टाइप्स के क्वेश्चंस है। आपको क्या करेंगे पता है, इसमें वो टोटल फाइव क्वेश्चंस में इसे डिवाइड करेंगे। अब मैं फाइव क्वेश्चंस बोल रहा हूं, कभी-कभी क्या होता है पता है, वो उसके अंदर भी सब क्वेश्चंस डाल देते हैं तो ज्यादा हो जाएगा, पर टू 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 ऐसे दिखाई देगा आपको। तो इस तरह से रहेगा, यहाँ पे भी इस तरह से रहेगा। वो उसके अंदर भी कभी-कभी हो सकता है एक टू को वो हाफ हाफ क्वेश्चंस में कन्वर्ट कर दे, ऐसा भी आता है। सब चीजें सिखाएंगे यार, पैसेज से आंसर्स कैसे ढूंढना है बताया हूं तो इंग्लिश में भी आएगा। और दोस्तों ये जब वीडियो आ रहा है तो उस टाइम पे कम से कम 63 तो करवा दो भाई, और मुझे ऐसा लग रहा है कि हो भी गया होगा, शायद हो गया होगा तो नीचे कमेंट कर दो कि सर आपने तो 63 बोला था, 260 की, अ, 3 बोला था, हमने तो यहाँ पे 265 देख लिया है, तो भाई करवा दोगे तो और अच्छी चीज है। अब देखते हैं दोस्तों आगे चलते हैं। अब देखो ये वाला पार्ट जो है दोस्तों, हाँ सब, सबसे ज्यादा टेंशन ना, टेंशन आता है कि यार सर ये पोएम का तो बहुत टेंशन है सर। भाई पोएम के लिए तो आपके लिए स्पेशल सेशन है, एप्रिसिएशन आपको नहीं पढ़ना है, मना कर लो, जो लोग पढ़ रहे हैं वो भी भूल जाए, हम पढ़ाएंगे, हम आपको याद करवाएंगे। तो हमारा जो सेशन होगा दोस्तों, देखो इसमें मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन है। ओवरऑल आई थिंक आपको एट पोएम है, एट पोएम में से दो पोएम के रिलेटेड आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे, मतलब जिसमें से एक पोएम ऐसा रहेगा जिसपे एक्टिविटी बेस आपको क्वेश्चंस के आंसर लिखने होंगे फाइव मार्क्स के लिए, और दूसरे पोएम के ऊपर आपको क्या पूछा रहेगा दोस्तों, एप्रिसिएशन। हाँ, एक और चीज ध्यान रखना, यहाँ पे जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं उनको एप्रिसिएशन लिखना कैसे है, उनको एप्रिसिएशन पैराग्राफ में लिखना है। जो आपने मराठी के पेपर्स में लिखा वैसा नहीं लिखना है। ये पॉइंट को नोट डाउन करना। और ये जो मैं पेपर का पूरा पैटर्न बता रहा हूं वो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट के लिए ही बता रहा हूं। ऑलरेडी हमने सेमी वालों के लिए बता दिया और लगभग ऐसा सेम भी रहता है, पर एक बार अपना भी देख लेना, और हमने बताया भी, उनका सेशन स्पेशल हमने लिया है, तो याद रखना पैराग्राफ। अब, अब आपके दिमाग में ना बस ना तो हिंदी चलना चाहिए ना तो मराठी, बस अब इंग्लिश। इंग्लिश में क्या है, पैराग्राफ, बस बताएंगे हम कैसे लिखना है। इसके अंदर आप इवन आपको पोएम का नाम, इवन पोएम भी लिख के आता है, पोएट का भी नाम लिख के आता है, बस आपको क्या करना वहां से कॉपी करके बस वो लिखने का तरीका कैसे है, राइम स्कीम ये सब कैसे लिखते हैं सब हम बताएंगे, फिगर ऑफ स्पीच सब कुछ। और दोस्तों देखो आप चलते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो ये नॉन टेक्सुअल पैसेज है। बहुत सारे बच्चे इस पैसेज में बहुत ज्यादा टेंशन में आ जाते हैं, तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर जो रिसेंट में जो चीजें हुई गई आपके आसपास या इस इंडिया में जो भी चीजें हुई रहेगी उससे रिलेटेड ज्यादातर यहाँ पे आपको पैसेज दिखाई देता है। और इसके आंसर्स ढूंढना, ये सब ढूंढना बहुत सिंपल है। तो बोला जाए अगर जिन्होंने सीन पैसेज अच्छे से अटेम्प्ट किया है तो अनसीन पैसेज भी, क्या आप सीन पैसेज कौन सा आप पढ़ते हो तो उसको भी तो वही समझ जाओ ना, वो भी अनसीन हो गया, ये भी अनसीन हो गया, हम तरीका बता देंगे, आप आराम से कर लेना। और दोस्तों यहाँ पे समरी है, ये समरी कैसे लिखते हैं, इसमें लिखने का कुछ तरीका होता है। वैसे तो हमारा बोर्ड रूल बहुत फेमस है और आपको पता है कि पंच का नॉन स्टॉप जो आएगा, पंच का बादशाह नॉन स्टॉप है, वो आपका छह तारीख को है, छह तारीख को वो है और उसका टाइम भी अराउंड दोपहर का ही टाइम है, तो वो टाइम का भी अभी से हम लगा देंगे कि वो कब हमारा होने वाला है, तो वो तो लगभग सब स्टूडेंट अटेम्प्ट करने वाले, पर उसके पहले आप सभी चीजें तैयार कर लो तो उस टाइम पे बहुत चीजें आसान हो जाएगी। अब देखो दोस्तों यहाँ पे राइटिंग स्किल का पार्ट है, बहुत अच्छे से दिमाग में ये देखो, ये 25 मार्क्स में से ना कम से कम अपने को 23 स्कोर करना है हर बच्चे को, और बच्चा बच्चा स्कोर करेगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो आपको लेटर राइटिंग दिखाई दे रहा है। लेटर राइटिंग कितने टाइप्स के हैं, दो टाइप्स के, फॉर्मल और इनफॉर्मल। कौन सा वाला अटेम्प्ट करना है, यस आपको खुद ही पता है, मैंने बता दिया फॉर्मल वाला अटेम्प्ट करना। तो फटाफट कोई इनफॉर्मल पढ़ो ही मत, बस फॉर्मल, ओनली फॉर्मल, फॉर्मल से ज्यादा कुछ नहीं। अब दोस्तों यहाँ पे बोर्ड के रूल के अकॉर्डिंग बहुत सारी चीजें हम बताएंगे, वर्बल टू नॉन वर्बल और नॉन वर्बल टू वर्बल। मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि ये दोनों टॉपिक आप रेडी करके जाओ। जिन बच्चों का इंग्लिश बहुत अच्छा है, देखो वर्बल मतलब क्या होता है, पैसेज, और नॉन वर्बल मतलब क्या होगा, पैसेज को आपको क्या करना है, आपको बॉक्स टाइप में कन्वर्ट करना है। हो सकता है मे बी टी डायग्राम होगा, या तो हो सकता है परसेंटेज बार डायग्राम, ऐसे कुछ भी आप कन्वर्ट कर सकते हो जैसा उन्होंने बोला है।
या तो नॉन वर्बल टू वर्बल मतलब आपको डायग्राम फॉर्म में देंगे, जैसे टी डायग्राम में देंगे, और आपको क्या करना है, उसको पैसेज में कन्वर्ट करना है। तो ये आपको पता रहेगा, वैसे हम सब सिखाएँगे। ये हम जब सेशन लेंगे तो उसके अंदर हम बताएँगे कि कौन सा वाला, कौन से वाले स्टूडेंट के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिट है। जैसे जिनका इंग्लिश बहुत अच्छा है उनको हमेशा क्या करना चाहिए दोस्तों, उनको वर्बल टू नॉन वर्बल जाना चाहिए, जिसमें आपको पूरे के पूरे फाइव मार्क्स मिल सकते हैं। और जिनका समझो इंग्लिश में थोड़ा ऊपर नीचे है तो वहाँ पे वो क्या करेगा दोस्तों, वो जो भी वर्ड्स दिए रहेंगे उससे रिलेटेड वो पैराग्राफ बना देगा। मतलब आप नॉन वर्बल टू किसमें जा रहे हो, वर्बल में जा रहे हो, तो उससे क्या होगा, उसको कुछ ना कुछ तो मार्क्स मिल जाएगा। बट अगर आप जब वर्बल टू नॉन वर्बल जा रहे हो, मतलब पैसेज दिया है और आप filling the blanks fill up कर रहे हो, तो अगर आपने फिलिंग द ब्लैंक्स सही नहीं फिलअप किया तो आपको जीरो मार्क्स भी मिलता है। तो इसलिए ये सब ये सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। सही बात है कि नहीं ओमकार सर?
हाँ सर।
देन इसके बाद अगर हम आगे चले तो नेक्स्ट है हमारा व्यू और काउंटर व्यू और स्पीच राइटिंग। तो ओमकार सर से मैं पूछना चाहूँगा कि ओमकार सर, अगर आप स्टूडेंट होते तो आप कौन सा अटेम्प्ट करते, क्या व्यू और काउंटर व्यू की स्पीच राइटिंग? स्पीच राइटिंग इसलिए हमें अटेम्प्ट करना चाहिए कि जिस चीजों के बारे में हमें छोटी क्लास से पता है, और स्पीच को ऐसे राइटिंग की तरह नहीं लिखना है, लिखना वही है पर स्टार्टिंग स्पीच का अलग होता है। गुड मॉर्निंग तो वैसा होगा, तो वैसा हम आपको सेशन के अंदर समझाएँगे। तो दोस्तों यहाँ पे अब चलते हैं दोस्तों आगे। मैं बोलूँगा यहाँ पे जो तरीका मैं बताऊँगा ना आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे दो चीजें, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें आपको एक्सपांशन ऑफ आइडिया रहेगा। मैंने बोला कि एक्सपांशन ऑफ आइडिया मतलब prevention is better than cure. तो ऐसे टाइप्स के आपको वहाँ पे आपको लाइनें दिखाई देगी, उसको आपको एक्सपांड करके एग्जाम्पल से ये सबका तरीका लेके आपको उसको एक्सप्लेन करके लिखना होगा। मोस्टली इसमें मोरल ऑफ स्टोरी के लाइन लिखे रहते हैं तो उसको आपको एक्सपांड करना रहता है। तो अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे न्यूज रिपोर्ट है, तो ये दोनों में से आप कौन सा भी अटेम्प्ट कर सकते हो। मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आपको जो वहाँ पे दिया गया है अगर वो समझ में आ रहा है तो वो आप अटेम्प्ट करो, अदरवाइज न्यूज रिपोर्ट तो बहुत सिंपल सा है। देन इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे देखो स्टोरी राइटिंग है और डेवलपिंग अ स्टोरी और दूसरा है नैरेटिंग अ एक्सपीरियंस। तो इसमें मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि भाई दोनों सेम है, कोई तकलीफ नहीं है। पर अगर आप स्टोरी वाले पार्ट से पहले से आप करते आए हो तो स्टोरी वाला पार्ट है, पर टाइटल ये सब कैसे लिखना है, क्या लिखना है, हाँ इसमें हो सकता है वैसा स्टोरी ना पूछा जाए जैसा आप अभी मराठी के सब्जेक्ट्स में थे, वैसा नहीं है। इसमें स्टार्टिंग का लाइन आ सकता है, एंडिंग का लाइन आ सकता है और आपको बाकी का पार्ट लिखना है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने ओवरऑल आपके इंग्लिश सब्जेक्ट का बहुत अच्छा एक पूरा का पूरा प्लानिंग दे दिया है। सेवन थर्टी को अपना होने वाला लाइव, याद से सब लोग वहाँ पे अटेंडेंस लगाएँगे। चलो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।